हरे कृष्णा, मैं नवनीत व्यासा एस्ट्रो चैनल में आप लोगों का फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। Brihaspati देवता डायरेक्ट होने जा रहे हैं, लेकिन डायरेक्ट होने से पहले चार दिनों के लिए Stationary होंगे। ये अपॉर्चुनिटी है, इसको मत छोड़िएगा। उनतीस जुलाई 2022 को Brihaspati देवता वक्र हो गए थे, रेट्रोग्रेड हो गए थे और 22 नवंबर तक रहेंगे, विच इज टुमारो। इसके बाद अभी आपको बहुत से सॉफ्टवेयर 22 और 23 को उन्हें वक्र ही दिखाएंगे, लेकिन अगर आप ध्यान से उनकी डिग्री चेक करें तो वो एक ही डिग्री होगी, अप्रॉक्सीमेटली चार डिग्री और सैंतीस मिनट पे। मैं आपको दिखा देता हूँ, स्क्रीन शेयर करता हूँ आपके साथ। सो ये देखिए, मैंने 22 नवंबर 2022 का डाला है, तो चार डिग्री सैंतीस मिनट पे ये यहाँ पर अभी वक्र ही दिखा रहे हैं, लेकिन इनकी डिग्री जो है वो नहीं बदलेगी। अगर आप यहाँ पर 23 भी कर देते हैं तो भी ये Stationary रेट्रोग्रेशन है चार सैंतीस। और अगर मैं यहाँ पर 24 नवंबर कर देता हूं तो ये 24 नवंबर और 25 नवंबर दो बहुत इंपॉर्टेंट दिन है। यहाँ पर भी देखिए चार डिग्री सैंतीस मिनट है, लेकिन वक्री नहीं रहे हैं। तो ये जो Stationary इनका मूवमेंट है वो अप्रॉक्सीमेटली बाईस से लेकर 26 को तक है, और 26 को ये डायरेक्ट जो है हो जाएंगे और आगे बढ़ना शुरू होंगे। देखिए, Brihaspati देवता की बहुत डिफरेंट डेफिनेशन मेरे पास है। आप सोचते होंगे कि Brihaspati जो है वो किस प्रकार का धन देते हैं, उसको समझने के लिए आपको एक बेसिक डिफरेंस पता होना चाहिए। क्या है वो बेसिक डिफरेंस? वो डिफरेंस है लक्ष्मी और महालक्ष्मी में। देखिए, शुक्र लक्ष्मी है और Brihaspati महालक्ष्मी है। लक्ष्मी आपको धन देती है, बहुत पैसा आपके पास हो सकता है, लेकिन क्या आपके पास प्रॉस्पेरिटी है? क्या सेहत है? क्या कुछ इतने प्यारे रिश्ते हैं जो आपके जीवन में आपको आत्मा की, दिल की, मन की खुशी दे सकें? क्या आपके बच्चे, आपके भाई बहन, आपके स्पाउस, आपका जीवन साथी आपके साथ वक्त बिताता है, खुश रखता है आपको, या आप उनको खुश रख पाते हैं? क्या आपके घर में कला कलेश बिल्कुल भी नहीं होता? अगर नहीं होता है तो Brihaspati देवता आपके जीवन में बहुत बहुत आशीर्वाद लेकर आपके साथ खड़े हैं आपकी kundali में। लेकिन अगर ऐसा नहीं है, बहुत पैसा है लेकिन हर एक का जो मन है, जो चेहरा है, वो एक का इस तरफ है, दूसरे का उस तरफ है, और घर में कोई प्रॉस्पेरिटी नहीं है, सुख नहीं है, शांति नहीं है, तो समझ लीजिए कि आपके पास लक्ष्मी तो है लेकिन महालक्ष्मी नहीं है। और कभी-कभी महालक्ष्मी इतनी पावरफुल हो जाती है कि लक्ष्मी अगर थोड़ी बहुत भी हो या गुजारे लायक भी हो तो भी प्रॉस्पेरिटी बहुत होती है घर के अंदर। ये चार दिन आपके जीवन में ऐसे दिन हैं, जैसे मैंने अभी पीछे वीडियो किया था, शनि जब Stationary हुए थे तो आपके पुराने जो काम हैं, जो आप बहुत देर से सोच रहे थे कि इसको कंप्लीट करते हैं, आपने वो, आपने देखा होगा कि अचानक से वो काम हो गया होगा, अचानक से वो डील क्रैक हो गई होगी। आप जो पिछले लंबे समय से एक चीज पे पहुँचते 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 एक लेवल पे पहुँच जाते हो और अब यहाँ पर वो चीज रुक जाती है, तो वो जो रुक जाती है और फिर आप एक नया डिसीजन लेते हैं, दैट इज Stationary मूवमेंट। और Brihaspati देवता जब Stationary होते हैं तो क्या देते हैं? क्या आपके पिछले कामों को दोबारा से चला देते हैं? नो। Brihaspati देवता जब Stationary होते हैं तो आपको एक रास्ता दिखाते हैं, आपके जीवन में अपॉर्चुनिटी को पैदा करते हैं। सपोज कीजिए कि आप लंबे समय से अपनी शादी के लिए कोई रिश्ता देख रहे थे, लंबे समय से आप सोच रहे थे कि ये इंसान जो है ये एक दिन मेरा गुरु बन जाए, मैं इसका शिष्य बन जाऊं, ये मुझे एक्सेप्ट कर ले एज ए डिसाइपल। लंबे समय से आप अपने जीवन में एक बच्चा लेकर आना चाहते थे, लेकिन कभी सेहत अलाउ नहीं कर रही थी और कभी मन अलाउ नहीं कर रहा था, कभी सर्कमस्टेंसेस अलाउ नहीं कर रहे थे। एकदम से अपॉर्चुनिटी आ जाएगी, मन में एक थॉट आ जाएगा कि अभी करना चाहिए और उस थॉट को सुन लीजिएगा आप। पता है हम कहाँ पे हार जाते हैं? जहाँ पर हमारे मन में एक बहुत स्ट्रॉन्ग थॉट आता है कुछ करने का और हम उस अपॉर्चुनिटी को मिस कर जाते हैं। आपके बिगड़े हुए काम नहीं बनाएँगे यहाँ पर Brihaspati. Brihaspati देवता आपको एक नई दिशा, एक नई आशा की किरण, एक अपॉर्चुनिटी देंगे। सुन लीजिएगा उस अपॉर्चुनिटी को।
आप किसी को बहुत लाइक करते हैं, उससे शादी करना चाहते हैं, आपके पास अपॉर्चुनिटी ही नहीं आई उनको कहने की कि आओ शादी करते हैं, लेकिन अब ये चार दिन में अपॉर्चुनिटी आ जाएगी। मैं अपना एक नया बैच वास्तु का और ज्योतिष आचार्य का इन चार दिनों में लॉन्च करूंगा और एक वर्कशॉप जेमस्टोन्स के ऊपर भी हम लॉन्च कर रहे हैं। बहुत बहुत सुपर कंटेंट हमने तैयार किया है और वो जो कंटेंट है जब आप तक पहुंचेगा तो पता नहीं कितने हजारों लोगों की जिंदगी बदलेगा। ये अपॉर्चुनिटी होगी आप लोगों की पास हमारे चैनल और you know मेरे उस पर्टिकुलर वेबिनार के साथ जुड़ने की। अगर आप जिम स्टार्ट करना चाहते हैं सेहत को लेकर, क्योंकि प्रॉस्पेरिटी में ये सब चीजें आती हैं। व्हाट इज प्रॉस्पेरिटी? सबसे पहली हेल्थ, सेहत सबसे बड़ी प्रॉस्पेरिटी है। आप कुछ क्विट करना चाहते हैं अपनी हैबिट को, और मैं क्यों बोल रहा हूं कि एक अपॉर्चुनिटी ऐसी होगी जो लंबे समय तक आपके साथ रहेगी, मतलब Brihaspati देवता की ब्लेसिंग आपके साथ रहेगी। Brihaspati देवता का क्या काम है जीवन में? महालक्ष्मी वो कैसे बन जाते हैं? देखिए, Brihaspati देवता का सबसे बड़ा कार्य है हर चीज को बैलेंस करना। आप kundali देखिए, kundali में चार प्रकार के साइंस होते हैं। फायर साइंस 159, अगर अर्थ साइंस की बात करूं तो 2 6 10, अगर वाटर साइंस की बात करें तो 4 8 12, एयर साइंस की बात करें तो 3 7 11। लेकिन Brihaspati देवता का जो एलिमेंट है आकाश, उसके तो कोई साइन ही नहीं है। तो आकाश तत्व क्या कर रहा है, कहाँ है, कौन सी राशि में है? जल तत्व भी आ गया 4 8 12 में, अर्थ एलिमेंट भी आ गया, वाटर भी आ गया, एयर भी आ गया, आकाश कहाँ है? अग्नि भी आ गया। आकाश इन चारों एलिमेंट्स को बैलेंस करता है। ये सभी एलिमेंट्स हमारे अंदर हैं और आकाश हर जगह आपके साथ, मेरे साथ, हर एक के साथ है। And it is balancing all these tattvas inside. और यही तत्व हमारे इमोशंस हैं, यही तत्व हमारी डिजायर्स हैं, यही तत्व मोक्ष की तरफ लेके जाते हैं और यही तत्व हमें धर्म की तरफ लेकर जाते हैं। लेकिन इनको बैलेंस कौन करता है? Brihaspati देवता। इसीलिए Brihaspati देवता महालक्ष्मी है।
और महालक्ष्मी की जब कृपा होती है तो सब चीजें जीवन में मिलती है, अच्छा जीवन साथी, परिवार, सुख, संपदा, सेहत। और आप अपने जीवन में बहुत पूजा पाठ करते हैं, बहुत गॉड फियरिंग है, अपने जीवन में आप 24 घंटे कॉन्शियस रहते हैं, कृष्णा कॉन्शियस रहते हैं, और फिर भी आपके जीवन में इतने सारे दुख हैं, तकलीफ है, तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जो भी दुख तकलीफ आपके जीवन में आ रहा है वो भगवान की मर्जी से आ रहा है, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। और भगवान क्यों ला रहे हैं? ताकि आपके कर्म सेटल हो सके। और जब कर्म सेटल हो जाते हैं तो आप मोक्ष की तरफ बढ़ रहे होते हैं। ये एक हिडन फॉर्मूला है। तो इसलिए घबराना नहीं चाहिए जीवन में दुखों से, तकलीफ से नहीं। आपने सच में अच्छे कर्म किए हैं, आप भगवान के नजदीक हैं और वो आपके कर्मों को सेटल कर रहे हैं। अब जब सेटल करेंगे तो दुख तो होगा ही, तकलीफ तो आएगी ही। हमारे जीवन में बहुत बड़े-बड़े दुख आए, जितने दुख आते गए उतना विश्वास बढ़ता गया भगवान के साथ, उतने नजदीक होते गए हम भगवान के साथ। ये अपॉर्चुनिटी है इन चार दिनों में भगवान के नजदीक जाने की। अपने गुरुओं से मिल लीजिएगा, फोन पे बात कर लीजिएगा, छोटी सी कॉन्फ्रेंस कर लीजिए अपने गुरुओं के साथ। जो भी आप दान, दया, धर्म अपने गुरु के लिए करना चाहते हैं आप कर दीजिए इन चार दिनों में। आप देखिएगा किस प्रकार आपके जीवन में महालक्ष्मी का वास होगा, प्रॉस्पेरिटी का वास होगा। क्योंकि जब जब Brihaspati देवता Stationary हुए हैं, रुके हैं, हमेशा उन्होंने अपॉर्चुनिटी दी है। जिस भी घर में, जिस भी भाव में आपकी kundali में Brihaspati देवता विराजमान है, दो मिनट जाके अपनी kundali खोलिए और देखिए उस भाव से रिलेटेड जहां पर भी वो गोचर कर रहे हैं वहां पर, और जहां पर आपके नेटल Brihaspati हैं, आपकी जन्म लगन की kundali में जहां पर Brihaspati हैं, वहां पर आपको अपॉर्चुनिटी जरूर मिलेगी। प्रथम भाव में अगर Brihaspati गोचर कर रहे हैं या नेटल Brihaspati हैं तो आप देखिएगा कि आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी, विद्या, इंटेलिजेंस, शरीर को अच्छा करने की अपॉर्चुनिटी आपको मिल जाएगी। आपका कोई दोस्त कहेगा कि यार जिम स्टार्ट करते हैं, या ये कोर्स स्टार्ट करते हैं, पढ़ना शुरू करते हैं, या आओ शायद हम बहुत देर से वेट कर रहे थे कि हमें नामदान मिल जाए, और अचानक से मैसेज आएगा कि आपको नामदान मिल रहा है, आप पहुंचिए, गुरुजी आपसे मिलना चाहते हैं।
ये कोई छोटी बात नहीं होती है, क्योंकि Brihaspati जब kundali में अच्छे नहीं होते हैं तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम वो क्रिएट करते हैं विवाह में। कलयुग में प्रथम भाव में, सप्तम भाव में जहां Brihaspati बैठे हैं, लोग कहते हैं बहुत अच्छा बहुत अच्छा, मैं कहता हूं नहीं अच्छा, विवाहिक जीवन के लिए नहीं अच्छा, ऑब्स्टेकल क्रिएट कर देते हैं। इनफैक्ट मैंने ये देखा है कि दुष्टाना भाव में Brihaspati विवाहिक जीवन को खराब नहीं करते जितना कि केंद्र और त्रिकोण में कर देते हैं। बहुत से लोग इस चीज को समझ ही नहीं पाते, क्योंकि वो एस्ट्रोलॉजी पढ़ रहे हैं, वो Jyotish नहीं पढ़ रहे हैं। जो Jyotish पढ़ रहा होगा उसको ये बात क्लियरली समझ में आ जाएगी कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। ये एक अपॉर्चुनिटी है कुछ भी नया स्टार्ट करने की। आप यूट्यूब चैनल स्टार्ट करना चाहते हैं, इंस्टा में कुछ अपनी बिजनेस प्रमोशन करना चाहते हैं, इट्स द बेस्ट अपॉर्चुनिटी इन चार दिनों में। It is the best opportunity and इसका जो इफेक्ट है वो लंबा चलने वाला है। आप अब्रॉड की कोई फाइल, अब्रॉड सेटलमेंट में पीआर के लिए या कोई वीजा एप्लीकेशन लगाना चाहते हैं, आप लगाइए, आपको 100% पॉजिटिव रिजल्ट मिल जाएगा, क्योंकि Brihaspati देवता इस समय मीन राशि में गोचर कर रहे हैं उत्तर भाद्रपदा में। तो ये देखिए, ये देखिए मैं आपको दिखाता हूं कि यहाँ पर जो है उत्तर भाद्रपदा nakshatra में Brihaspati देवता अभी से अभी एंटर ही हुए हैं। और उत्तर भाद्रपदा और एक ऐसा nakshatra है जहां पर मैंने जब भी Brihaspati का गोचर देखा है, हमेशा अब्रॉड में लंबे समय से जो फाइल अटकी हुई थी उसके लिए एक अपॉर्चुनिटी आ जाएगी आपको कि हाँ ये डॉक्यूमेंट दीजिए और अपना वीजा लीजिए, पीआर ले लीजिए, सिटीजनशिप ले लीजिए। It's a great opportunity. और अगर नहीं आ रही है तो अपॉर्चुनिटी आप क्रिएट कर सकते हैं। यही Jyotish का सबसे बड़ा बेनिफिट है, महत्व है। आप एडमिशन लेना चाहते हैं, बहुत टाइम से वीजा रिजेक्ट, आप देखेंगे अपना इनबॉक्स एक अच्छे कॉलेज से ईमेल आया हुआ होगा कि आपको एडमिशन मिल सकती है, आप ट्राई करिए। आप किसी भी प्रकार की कोई वेल्थ खरीदना चाहते हैं, <coughs> लंबे समय से कोई गाड़ी आप लेने की कोशिश कर रहे थे, नहीं मिल पा रही थी, आपको मिलेगी। सोना, चांदी, कोई भी जेमस्टोन अगर आप खरीदना चाहते हैं, गोल्ड खरीदना चाहते हैं, गोल्ड खरीदना तो अपने हाथ में है, छोटा सा थोड़ा सा गोल्ड 22 और 24, स्पेशली 24 तारीख को <coughs> आप खरीद कर देखिए, महालक्ष्मी का रूप बनकर वो चीज आपके घर पे आएगी और बहुत पॉजिटिव रिजल्ट आपको देगी। 26 तारीख से डायरेक्ट Brihaspati हो जाएंगे और 22 अप्रैल 2023 तक डायरेक्ट रहेंगे। तो ये <clears throat> मेरा छोटा सा एक वीडियो था, एक अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि इस अपॉर्चुनिटी में आपके लिए अपॉर्चुनिटीज क्रिएट होंगी, आपके जीवन में बैलेंस बनेगा। Brihaspati देवता का काम ही बैलेंस क्रिएट करना है। आपने पिछले जन्म में जब पर्सनल लाइफ के अंदर, मैरिड लाइफ के अंदर बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट की होती हैं, तो इस जन्म में सफरिंग होती है उस चीज को बैलेंस क्रिएट करने के लिए। Balance is created, that is law of mother nature. इसको आप अच्छा माने या बुरा माने, ये आपकी और आपके गुरुओं की सोच पे है कि आपके आपके गुरु आपको किस तरह से ग्रूम करते हैं। मैं अपने स्टूडेंट्स को हमेशा ग्रूम करता हूं कि आप जीवन में दुखों के लिए तैयार रहिए और जब सुख आए तो उसको पूरा एंजॉय कीजिए और दुख के लिए हौसला रखिए। यही Brihaspati देवता का मैसेज होता है। ये मुझे मिला, यही मैं आगे रेसिप्रोकेट करता हूँ। अपॉर्चुनिटी है, जाने मत दीजिएगा। टिल then, हरे कृष्णा। बहुत बहुत प्यार आप सब लोगों को।